हम आपको इस सीडी के माध्यम से घुटनों का दर्द कैसे ठीक किया जा सकता है वो बताएंगे। शुरू में हम आपको जनरल पॉइंट्स बताएंगे जो आपको लगाने ही लगाने हैं। उसी के साथ साथ अगर किसी का यूरिक एसिड बढ़ा है और घुटनों में दर्द है तो क्या पॉइंट लगाएंगे, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गया है तो क्या बिंदु लगाएंगे, किसी को रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो गया या सी रिएक्टिव प्रोटीन बढ़ गया है उसकी वजह से घुटने में दर्द आ रहा है तो क्या बिंदु लगाएंगे, आपको सभी तरह के treatment बताए जाएंगे। तो आपको कंप्लीट नी पेन का treatment कैसे किया जा सकता है वो इस सीडी के माध्यम से पता चल जाएगा। देखिए, सबसे पहले हमें जो भी बिंदु होते हैं उन्हें एक्टिवेट करना होता है इस मशीन के माध्यम से। पूरी प्रक्रिया को आप बहुत ध्यान से समझेंगे। देखें, ये जो दो उंगलियां हैं सेंटर वाली और रिंग फिंगर, ये लेग्स की होती हैं और जो दो उंगलियां हैं साइड्स की, ये आर्म्स की होती हैं। तो treatment हमें देना है मिडिल फिंगर पर। मिडिल फिंगर में आपको जो मिड जॉइंट है यहाँ पर आपको इस मशीन से इस तरह से एक्टिवेशन देना होगा 15 से 30 सेकंड तक। इस तरह एक्टिवेशन देकर या इस नी को, इस जॉइंट को इस तरह से उंगलियों से ट्विस्ट करेंगे। ट्विस्ट करने के बाद आपको एक मेथी पट्टी लेनी पड़ेगी इस तरह से। इसको बनाने के लिए आपको मेथी एक टेबल पर स्प्रेड करनी होगी, उसके ऊपर डॉक्टर टेप आपको रखनी होगी, तो ये मेथी उस टेप पर चिपक जाएगी। इस टेप को आपको जो नी का करस्पॉन्डेंस है यहाँ पर बांधनी होगी। इसी तरह से सेम प्रक्रिया को आपको लेफ्ट हैंड पर करना होगा। इस जोड़ पर स्टिमुलेशन देंगे, मिडिल फिंगर के मिड जॉइंट पर, देखें इस जोड़ पर स्टिमुलेशन देने के बाद जैसा अभी हमने आपको बताया कि इस तरह की एक मेथी की पट्टी होगी, इसे इस जोड़ पर बांध देंगे। लेकिन अगर आप इससे ज़्यादा आराम पाना चाहते हैं और जल्दी आराम पाना चाहते हैं तो यही treatment को आप पैरों पे करेंगे। अब देखें, पैर की जो मिडिल फिंगर है, पैर की जो मिडिल फिंगर है जिसे हम मिड टो कह सकते हैं, उसको आपको इस तरह से ट्विस्ट करना होता है।
ट्विस्टिंग का जो मेथड है वो हमने नाखून के पास से उंगली को पकड़कर उसे left right left right left right करना है, इसे ट्विस्टिंग कहते हैं। ट्विस्ट करने के बाद जो मेथी की पट्टी हमने आपको बताई थी वो मेथी की पट्टी को आप इस तरह से बांध देंगे। इसी के साथ आप देखेंगे आपको इस तरह के ब्लैक मैग्नेट लेने हैं जिन्हें हम स्टार मैग्नेट कहते हैं। इसमें यहाँ कॉर्नर पर एक बिंदु लगेगा। ये जॉइंट डीजनरेशन मेरिडियन का बिंदु होता है। इसी के अपोजिट एक बिंदु इस तरफ लगेगा। साथ ही साथ में ये जो जोड़ होता है, इस जोड़ से पहले, जस्ट पहले एक बिंदु लगाया जाता है जो जे डी वन बी होता है, पूरी बॉडी की जॉइंट्स की डीजनरेशन को रोकने का कार्य करता है। इसी के साथ इस जोड़ के बाद अगर सिनोइल फ्लूइड, जिसे कहते हैं घुटने की ग्रीस घट रही हो, तो इस जोड़ के जस्ट बाद ये देखिए तीन मैग्नेट लगे, एक यहाँ, एक इस जोड़ से जरा सा पहले, एक जोड़ के बाद। इस तरह से अगर आप treatment देंगे तो जॉइंट डीजनरेशन रुकेगी और अगर उसमें घुटने की ग्रीस घट रही है तो ये बिंदु लगाने से घुटने की ग्रीस पुनः बनने लगती है। इसी treatment को आप अब लेफ्ट पैर पर देखेंगे। ये जैसे आपको मेथी पट्टी बताई गई थी, ये मेथी पट्टी पैर की मिड टो पर बांधेंगे। जिनको पैर में बांधने में दिक्कत है वो हाथ में जैसे हमने बताया था उसी तरह से बांध सकते हैं। इस तरह से मेथी बांधने के बाद आपको फिर टेप लेंगे और जो ये ब्लैक मैग्नेट एक एक लगाना है एक एक टेप पर, एक यहाँ इस कॉर्नर पर लगेगा, दूसरा ये जॉइंट से पहले लगेगा तीसरा मैग्नेट इस जॉइंट के बाद लगेगा, जो सिनॉयल फ्लूइड बनाता है, जिसका काम है घटी हुई ग्रीस को बढ़ाना, और एक मैग्नेट इसके एकदम अपोजिट इधर लगता है। सिर्फ इतना treatment कर देने मात्र से घुटनों का दर्द ठीक हो जाता है, जो जनरल हो, जो भी बड़ा ना हो, जो शुरुआती दौर का हो। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि नी के आसपास सर्कुलेशन को कैसे बढ़ाते हैं। अब देखें, चार मैग्नेट लगाने हैं आपको नी के आसपास ब्लड के सर्कुलेशन को, नरिशमेंट को बढ़ाने के लिए। उसके लिए आपको दो पीले मैग्नेट और दो सफ़ेद मैग्नेट यहाँ लगाने हैं, जो इधर से अपोजिट दिखेंगे। यहाँ सफ़ेद दिखेगा और यहाँ पीला। अब देखें, आपको ये इंडेक्स फिंगर लेनी है, राइट नी के लिए right index finger, left knee के लिए लेफ्ट इंडेक्स फिंगर। उसमें ये जोड़ और ये जोड़, इन दोनों जोड़ों पर इस कॉर्नर पर आपको सफ़ेद मैग्नेट लगाना है। सफ़ेद मैग्नेट लगाना है का मतलब सफ़ेद मैग्नेट ऊपर दिखता रहेगा। देखें, ये सेंटर में नहीं, एकदम कॉर्नर में है। इन दोनों जोड़ों के बीच में आपको दो पीले मैग्नेट लगाने हैं इक्वल दूरी पर। इस तरह से चार मैग्नेट का प्रयोग करेंगे आप राइट नी के सर्कुलेशन को बढ़ाने के लिए, उसको नरिशमेंट देने के लिए। ये भी जनरल treatment है, जो पैरों पे treatment बताया उसके साथ इसे ऐड करेंगे ताकि आपकी नी का दर्द बहुत जल्दी ठीक हो जाए और आपकी नी को नरिशमेंट मिले, ताकि वो और आगे डीजनरेट ना करे। लेफ्ट नी के लिए यही treatment आपको लेफ्ट इंडेक्स फिंगर पर देना पड़ेगा। उसके लिए फिर आपको मैग्नेट, एक एक मैग्नेट तैयार करना पड़ेगा टेप पर, और मिडिल फिंगर वाली साइड पर अगेन दो सफ़ेद मैग्नेट। देखिए, ये मिडिल फिंगर वाली साइड है, जिस साइड अंगूठा है उस तरफ नहीं, जो मिडिल फिंगर वाली साइड है दो सफ़ेद मैग्नेट और इनके सेंटर में दो येलो मैग्नेट रहेंगे। इस तरह से आप सिर्फ इतना treatment करेंगे तो जनरल जितनी भी तरह का नी पेन है वो चला जाएगा। इस treatment को आपने करना ही करना है। इसके साथ जिसका यूरिक एसिड बढ़ा है उसको क्या treatment करना है, जिसको ऑस्टियो अर्थराइटिस है उसको क्या treatment करना है, और जिनका आर ए फैक्टर बढ़ा हुआ है उन्हें क्या treatment करना है, इसके आगे की प्रक्रिया बता रहे हैं। इतनी प्रक्रिया सभी लोग करेंगे। इसके बाद का treatment अब आप देखेंगे। अब जिनको ऑस्टियो अर्थराइटिस है, जैसे डॉक्टर लिख देते हैं रिपोर्ट में ओ ए अर्थराइटिस, यानी ओ ए का मतलब ऑस्टियो अर्थराइटिस है। तो ऑस्टियो अर्थराइटिस में आपको इस तरह से एक येलो एक वाइट, फिर दो एक साथ येलो और दो एक साथ वाइट मैग्नेट बनाने हैं इस तरह से। ये मैग्नेट बनाने के बाद अगेन राइट नी का उपचार करना होगा, तो राइट हैंड का यूज़ किया जाएगा। इसमें देखें जो नेल चक्रा है, अब ये पुराने जो भी इलाज अभी तक बताया उसके साथ एड ऑन treatment बता रहे हैं, स्पेसिफिक इलाज ऑस्टियो अर्थराइटिस का। ये नाखून के पास देखें, इस तरफ एक सफ़ेद मैग्नेट लगेगा, नीचे की तरफ एक पीला मैग्नेट लगेगा। देखें ये पीला मैग्नेट, ये सफ़ेद मैग्नेट। फिर छोटी उंगली वाली साइड में इस तरह से दो सफ़ेद मैग्नेट लगेंगे और मिडिल फिंगर वाली साइड में इस तरह से दो येलो मैग्नेट लगेंगे। देखें ये दो येलो, ये दो वाइट, यहाँ एक वाइट और यहाँ एक येलो। ये छह मैग्नेट राइट हैंड पे लगाएंगे तो राइट नी का ऑस्टियो अर्थराइटिस ठीक हो जाएगा। इसी treatment को आपको लेफ्ट नी के ऑस्टियोआर्थराइटिस को ठीक करने के लिए लेफ्ट रिंग फिंगर पर करना होता है। देखिए ये लेफ्ट रिंग फिंगर में ये यहाँ पे वाइट मैग्नेट लग जाएगा, इस कॉर्नर में येलो मैग्नेट लगेगा, मिडिल फिंगर की साइड दो पीले मैग्नेट लगेंगे और स्मॉल फिंगर की साइड में दो येलो मैग्नेट। तो यहाँ देखें येलो, इधर वाइट, इधर येलो, इस साइड दो येलो और इस साइड दो वाइट मैग्नेट लगे हैं। सिर्फ इतना treatment देने से ऑस्टियोआर्थराइटिस रिलेटेड नी पेन ठीक हो जाती है।
अब इसके बाद आपको हम उपचार बताएंगे कि कैसे यूरिक एसिड में नी पेन का treatment किया जाता है। यूरिक एसिड बढ़ जाने की वजह से घुटनों में जो दर्द आ जाता है उसका उपचार कैसे करें। देखिए, ध्यान रखिएगा, यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से घुटने में जो दर्द आ जाता है तो जो treatment हमने आपको पहले बताया है वो वैसे ही रहेगा, पैर की उंगलियों वाला और इंडेक्स फिंगर की साइड वाला। उसके साथ जो बदलाव आएगा ऑस्टियोआर्थराइटिस और यूरिक एसिड में, वो सिर्फ आपको रिंग फिंगर में बदलाव करना है। जो राइट नी है, राइट नी के लिए आपको इस तरह से दो मैग्नेट लेने हैं और ये एक यहाँ पर और एक इस साइड पर दो सफ़ेद मैग्नेट लगाने हैं और छोटी उंगली की तरफ इस तरह से दो पीले मैग्नेट लगाने हैं। ये चार बिंदुओं का प्रयोग करने से यूरिक एसिड के कारण आया हुआ राइट नी का पेन चला जाएगा। अब कैसे इलाज करना है लेफ्ट नी का, उसको आप देखेंगे। लेफ्ट हैंड की रिंग फिंगर पर जो नाखून है उसके पास इस तरह से दो सफ़ेद मैग्नेट लगाने हैं और इस तरफ दो पीले मैग्नेट लगाने हैं। इस तरह से चार बिंदुओं का प्रयोग करने से लेफ्ट नी जो यूरिक एसिड की वजह से पेन आया हो वो चला जाएगा। इसके बाद आपको treatment बताएंगे रूमेटॉइड अर्थराइटिस की वजह से जो घुटनों में दर्द आ जाता है उसका। की वजह से अगर नी में दर्द आता है तो उपचार कहाँ करेंगे, कैसे करेंगे, उसे देखें। देखिए, पहले वाला उपचार वैसे ही रहेगा जैसे आपको बताया गया था। जो चेंजेस आने हैं वो सारे रिंग फिंगर के नेल चक्रा पर जो इलाज कर रहे हैं उसमें आएंगे। देखें, आर ए फैक्टर में ये आपको इधर और इधर दो पीले मैग्नेट लगाने हैं, इसके साथ में यहाँ और यहाँ दो वाइट मैग्नेट। देखें, एक वाइट मैग्नेट यहाँ आया हुआ है, एक वाइट मैग्नेट यहाँ। इस तरह से चार मैग्नेट लगाएंगे राइट हैंड में राइट नी के रूमेटॉइड अर्थराइटिक पेन को हटाने के लिए। इसी तरह लेफ्ट हैंड पर उपचार करना पड़ेगा लेफ्ट नी का, उसमें भी इसी तरह से दो पीले मैग्नेट का प्रयोग पहले किया जाएगा यहाँ पर, और इसके बाद दो सफ़ेद मैग्नेट। देखें, एक सेंटर से थोड़ा इधर टिप पर और दूसरा एकदम पीले मैग्नेट के साथ में। ये यहाँ सफ़ेद मैग्नेट, यहाँ सफ़ेद मैग्नेट और दो पीले मैग्नेट।
तो इससे लेफ्ट नी में होने वाला रूमेटॉइड अर्थराइटिस का पेन ठीक हो जाता है। इस तरह से आप उपचार कर सकते हैं सभी तरह के घुटने के दर्द के रोगों का। इस तरह से आपको मैग्नेट लगाने हैं। जो मैग्नेट आपको पैरों में बताए गए थे वो आपको किसी भी तरह के नी पेन के लिए लगाने हैं, और जो उपचार आपको इंडेक्स फिंगर की साइड्स में बताया गया था वो आपको लगाना है। तो ये जनरल सभी तरह का नी का दर्द उससे ठीक हो जाएगा। और उसके बाद जो आपको नेल चक्रा पर नाखून के आसपास treatment बताया गया है वो ऑस्टियोआर्थराइटिस हो या रूमेटॉइड अर्थराइटिस हो या यूरिक एसिड की वजह से हो, उसके अकॉर्डिंग आप उन बिंदुओं में बदलाव ला सकते हैं। धन्यवाद।